शर्द पूर्णमा के अपस्ता पर चमत कारी खीर का सीवन करने से दमाग खांसी अस्तमा पुरानी एलर्जे की बिमारे से निजात निलती है हमिर्पूर के लंबलू में शर्द पूर्णमा की रात को लेकर तैयार खीर मिली निशुलक आयूवेदिक दवाई खाने के लिए साल बर लोग इंतजार करते हैं आयुवेदिक चिक से डॉक्टर तिलोक शर्मा ने बताया कि शर्द पुर्णमा की रात को रात बर खीर चांद के रोश्री में रखी जाती है और दूसरे दिन सुवा सही खीर में दवाई मिलाकर मुरिजों को खिलाए जाती है उन्होंने बताया कि पिछले 20 सालों से दवाई मुरिजों को दी जा रही है और इसे खाने से काफी हतक स्वासे लाव मिलता है शर्द पुर्णमा के अफसर पर चमतकारी खीर का सेवन करने से दवा, खांसी, अस्तमा, पुरानी अलर्जी की बिमारे से निजात मिलती है हमिरपुर के लंबलू में सर्द पुर्णमा की रात को तैयार खीर में मिली निसुल्क आयूवेदिक दवाई खाने के लिए साल बर लोग इंतजार करते हैं पुर्णमा के लिए खीर का अपना महतब है और खीर को बना कर पूरी रात बर चांद की रोशनी में रखा जाता है और जो औस इस खीर पर आकर परती है बे काफी लावकारी मानी जाती है बाद में खीर में जड़ी पूटियों से बनाएगी और शन्दी दवाई मिलाई जाती है आयूर बेदिक चिक्सकर डाक्टर तिरलोक शर्मा ने बताया कि गत 20 बरसों की तरह इस बार भी शर्द पूर्वा के अफसर पर हमारे निवास थान लंबलू चिला हमिरपुर कांगरा बेंग के पास 14 अक्तूबर को दमा रोगियों को खीर में मिला कर ये दवा दी जाएगी जिनको बार बार जुकाम खांसी हो जाती है बेबी इस दवा का परयोग कर सकते हैं दवा सुबा साथ से ग्यारा बज़ तक निशुलक दी जाएगी उन्होंने कहा कि किलपया रोगी खाली पेट आएए उन्होंने कहा कि जाएदातर मरीजों को इसका लाव पहुंचा है बनाये राता है इसे और इस दवाई को हम फिर जो घूनाएगे उसको पूरी रात की सार्वी रात में रखेंगे और सूबा इस जो खीर में है उसमें ये दवाई बना कि मरीजों को देंगी मेरा मुरीचों से अन्रोध रहेगा कि वे खाली बेटाएं और सुबा साथ से ग्यारा वज तक यही द्वाई दी यह जिनको अस्थमा हो जिसे हम द्वा कहते हैं कि बारवार जिनको खासी हो जुखाम हो अलर्जिक काप हो उनके लिए बहुत उप्योगी पाई जाएगी बच साथ से रोगी जाएगो इससे बिलको ठीक हो जाते हैं वक्त उचले एक छोटी से ब्रेक का यह मिलते हैं ब्रेक के बाद